पूरे देश में एक दहसत का माहौल है। उससे आपको रूप भरू कराने और आपके माध्यम से पूरे राज्य और देश को रूप भरू कराने के लिए उपस्थित हुए हैं। शुरुवात इस बात से की जा सकती है कि मोधी सरकार का कमाल जनता के पैसे लूट कर अडानी हुआ कंगार। आज इस्तिपी देश में कुछ इस प्रकार की है कि आप देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कि आज हमारी क्या हलत हुई पड़ी है और किस तरह से देश का सदन चल रहा है, संसत भौवन में चर्चा हो रही है। लेकिन देश के प्रधान मंत्री आज चुप बैठें जिस तरह से LIC का पैसा अडानी के पीछे लगाया गया, उससे यह अस्पष्ठ हो गया कि जो हम दो हमारे दो की बात हम कहते थे, अब दो हम दो हमारे दो के साथ साथ और दो जो हमारे LIC और SBI थे, उसको भी बरबाद करने की योजना कुछ अपने साख्यों को मदद करने के लिए इन लोगों ने बना ली है। और कल क्या हो नहो अगर आप देखेंगे तो ऐसा लगेगा कि साथ आपको परसो SBI के तमाम एटियम में हजारों लाखों की संख्या में लोग लाइन में लगे दिखाई देंगे। वो इसलिए मैं कहे रहा हूँ कि जिस तरह से लागातार बाजार में आडानी के सेयर वैल्यूज गिर रहे हैं और जिस तरह से उन्होंने अपने सेयर को 43 गुना बढ़ा करके बेचने का काम किया था और जिस तरह से ये कहा जा रहा है कि करोडों करोड का लाखों करोर का नुकसान हुआ है ये नुकसान जनता के पैसे का हुआ है और इस नुकसान से पूरा देश हम समझते हैं कंगाल को होने की स्थिती में है 40 करोड के लगभग निवेसक जिन्होंने अपनी जमा पूंजी LIC में लगाई थी उनके भविष्यका सवाल है और LIC में जो अडानी इंटरप्राइजेज है एक परतीसत से बढ़ा कर LIC ने 4.23 परतीसत अपना निवेस कर दिया था ये किसके ही साड़े पे हुआ था आप किसी से छुपा नहीं है जिस तरह से मित्रता दिखाई देती है प्रधान मंत्री जी क्यों कि उससे हम कह सकते हैं कि मित्रकाल के हम दो हमारे दो देश की संपती बेचुदो का नारा कहीं न कहीं बुलंद होता दिखाई दे रहा है जिस तरह से सबसे बड़े कार्परेट फरोड का इल्जाम लगा है उसमें हमें लगता है कि आज देश में जो लोग बैठे हैं चाहे प्रधान मंत्री हों वित्त मंत्री हों सभी लोगों को इस पर चीजे अस्पष्ट करनी चाहिए क्योंकि आप जानते हैं कि अगर आपका च लाइड लाइन है तो ऐसी स्थिती में देश पहुचा हुआ है और प्रधान मंत्री जी चुप रहें चुप जो है समझ से पड़े दिखाई देता है लाइसी के 29 करोड पालिसी होल्डर और SBI के 45 करोड खाताधार को के साथ धोखा हो रहा है और आप देखेंगे तो जो हमा पास आकड़े हैं वो अडानी इंटरप्राइजें में 1% से कम LIC की हिस्थेदारी बढ़कर 4.23% हो गई अडानी टोटल गेस में यह हिस्थेदारी 1% से कम थी बढ़कर के 5.96% पहुच गई अडानी ट्रांस्पिशन में LIC की सेहर धायता 2.42% से बढ़कर के 3.65% हो गई अडानी ग्रीन एनर्जी में 1% से भी कम थी वो 1.28% हो गया LIC का अधिकारिक रूप से कहना है LIC का अडानी में एक्विटी एक्सपोजर 56,142 करोड रुपे आ है और LIC के 49 करोड पॉलिसी धारकों और निवेसकों के 33,60 करोड रुपे डूप चुके है तो ऐसी स्थिती में हम लोग जो देख पा रहे हैं जिस तरह से State Bank का भी मामला है State Bank of India अन्य भारतियों बैंकों ने आडानी समू को रिन दिया था उसमें 38 परतिसत जो है रिन भारतिये जो सरकारी बैंक है उनका है 80,000 करोड रुपया का कर्ज है तो ऐसी स्थिती में आज हम ये कह सकते हैं कि देश एक खतरनाक दोर से गुजर रहा है और आप देख रहे हैं किस तरह से आप अमूल का दाम हो दूद का दाम आप देखिए किस तरह से ध्यान भटकाने का प्रयास हो रहा है इन तमाम चीजे होने लगी तो बावा बागेस्वर धाम आ गए इतनी बड़ी बात हो रही है तो ध्यान भटकाने के लिए जो महंगाई का एजेंडा सेट कर रहा है वो आज अमूल दूद कर रहा है दूद तो बच्चों के मूँ से छीनने की जिम्मेदारी सरकार ने ऐसी ली हुई है आप देखिए डबल इंजन की सरकार थी तो हमारी न जो अमूल का दूद फीता होगा उनसे दूद छीनने का काम किया जा रहा है तीन रुपए एक साथ बढ़ा देना कहीं न कहीं ये महंगाई के एजेंडे को सेट कर रहा है और पूरे देश में जहां भी दूद भी किरता होंगे उसको आधार मान करके दूद कर एक बढ़ान हो तो हम लोग क्या समझें हम लोग यही समझेंगे कि प्रधान मंत्री जी आपका ये मित्र काल है और कहीं न कहीं ये लोगों को कंगाल बना रहा है और आप उसकी सफाई में ये बताना चाहते हैं कि ये अमरित काल है तो बिल्कुल गलत है हम ये कह सकते हैं कि करोडो के संपति है वो आज हमारी दाव पर है करोरो निवेशको की करोरो पालिसी होल्डर की गाड़ी कमाई खत्रे में है आप सब मैं समझता हूं इसमें से 80% लोग LIC के पालिसी होल्डर होंगे और जो बचे 100% हम यह कर सकते हैं 100% में 80% लोग SBI के खाता धारक होंगे तो आप यह कतई मत समझेगा कि मैं अपने लिए प्रेस कॉंफरेंस कर रहा हूं यह कांग्रेस पार्टी के लिए प्रेस कॉंफरेंस कर रहा हूं यह प्रेस कॉंफरेंस आप सब के लिए कर रहा हूं और हमें लगता है कि आप सबों को गंभीरता से लेनी चाहिए चुकि आप आप जानते हैं कि कई जगा मीडिया में किस तरह की बाते चलाई जा रही है वो जान बूझ करके ध्यान भटकाने का प्रयास किया जा रहा है मेरा आप सबों से नम्र निवेदन होगा कि आप इस चीज की गंभीरता को समझते हुए आप जो सोसल मीडिया के लोग हैं आप जो फ्रंट मीडिया के लोग हैं जो आप लोकल मीडिया के लोग हैं सभी लोगों से मेरा आगरह होगा कि आप लोग इसको बेहतरिन तरीके से जगा देंगे